गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स वेलकम टू टीचिंग गरू तो आज गर टोपे में बात करते हैं एक्सपर्ट सिस्टम क्या होता है और एक्सपर्ट डागराम के मत से भी एक समझने कोशिश करेंगे असारी से आपको समझ में आ जाएगा कि एक्सपर्ट सिस्टम हम किसे बोलते हैं तो पहले डेफिनेशन देखिए एक्सपर्ट वेर विच यूज डाटाबेस ऑफ एक्सपर्ट नॉलेज तो ओफर एडवाइस और मेक डिसीजन आ केम्प्यूटर सिस्टम यानिके यूज करता है डाटा बेस किस चीज़ का एक्सपर्ट की नॉलेज के साथ तो ओफर एडवाइस और मेक डिसीजन Shiv wider चीमीप्यूटर सिस्टम जो डिसीजन लेता है जो हूमन एक्सपर्ट की डिसीजन लेने की इबिलिटी उसको देखता है और उन abilities को use करके जो complex problem है उनको solve करता है by reasoning और through codes, codes की मज़ से और reasoning की मज़ से उन problem को solve करने की कोशिश करता है तो असान बासा में अगर हम बात करें तो यह क्या है, expert system basically अगर हमें कुछ चीज नहीं पता है तो हम क्या करते हैं, हम expert की मदद लेते हैं हम उसके help लेते हैं, हम उसके help लेते हैं कि जिसको उसके बारे में knowledge हो चाहिए deep knowledge ना हो, मगर उसको थोड़ी बहुती knowledge होनी चाहिए, उसको expert मानते हैं यानि कि जिसको हम से ज्यादा knowledge है, उस चीज के बारे में उसको expert बोलते हैं expert system में भी ऐसे ही होता है diagram की diagram में देखिए यहां पे diagram में अच्छे से सोंज каких में आ जाएगा यह non-experts user जिसको कुछ नहीं पता कि क्या करना है एक export नहीं है और यहां पक्या expert है knowledge from an expert यहां पक्या एक इसकी Gu reas I included the user interface टिक यूरнитरफयस को दी interface engine में जहाँ पूरा knowledge का base रखा गया यहाँ इशको पूरा expert system is यह बीच वाला जिसको पूरी knowledge है यह knowledge इसके पास कहाँ से आई इसके पास expert की तरफ से knowledge from expert की तरफ से knowledge नोलेज है इसने पूछा expert ने इसको जवाब दिया knowledge base में इसकी knowledge है वो इकठा होगी, यह पूरे एक expert system बन गया, देखिए एक example, इसकी best example है, वो है quara, quara में क्या होता है, कि कोई भी हम अपनी problem डालते हैं, कि यह कैसे करना है, या फिर इसका क्या मतलब होता है, कुछ भी हम उसमें problem डालते हैं, तो हमारे पास solution आ जाते हैं, वो solution कहां से आया है वो solution है expert की knowledge से, यानि कि जिसको उसके बारे में पता है, वो अपना answer वहाँ पे दे देता है, और quara का expert system बन गया, expert system हमको आगे, जो information है वो आगे provide कर देता है, कि इसका ये solution है, तो quara वो expert system है, और जो उसके अंदर वो knowledge डालते है, वो क्या है, knowledge है, from expert की तरफ से, वो expert उनक इंटरफेस इंजर ने बाप से user interface को दिया, फिर advice इसको बता दी कि आपने ऐसे ऐसे काम करना है, इसकी कोई query थी, expert system ने इसकी query को देखा, उसकी solution को check दिया, और solution उसको advice की form में उसको भेज दिया, कि आपने ऐसे काम करना है, या फिर आपने ये काम करना है, जो भी उसका question इसको solve out कर दिया, तो ये क्या था, ये expert system वो होता है, जो हमारी किसी भी problem को solve करे, through advice के, हमें कोई advice दे, अच्छे काम करने में, हमारी जो problem को solve करे, उसको expert system मानते हैं, तो आई होप आपको video अच्छा लगाओ, thank you video देखने के लिए,